अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? मेरा नाम तजम्मुल है और आज की वीडियो हम रिव्यू करने वाले हैं सैमसंग की तरफ से जो रिसेंटली स्मार्टफोन आया है सैमसंग A32 का। काफ़ी सारे लोग बहुत ही भाई परेशान है कौन सा स्मार्टफोन है चालीस हज़ार कैटेगरी में। इसकी प्राइस टैग बयालीस हज़ार पर रखी गई है, लेकिन इस प्राइस टैग में आपको काफ़ी सारे अच्छे स्मार्टफोन देखने को मिल जाते हैं। तो भाई आप लोगों में से बहुत सारे लोग कंफ्यूज होंगे, A32 लें या रेडमी की तरफ से जो Xiaomi के नोट टेन प्रो आता है वो लें, पोको एक्स थ्री प्रो लें, कौन सा स्मार्टफोन लेना चाहिए। तो भाई आज की वीडियो में रिव्यू करने वाला हूँ सैमसंग A32 का, आपको पर्सनल ओपिनियन के बारे में बताऊंगा, ये स्मार्टफोन आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, इसमें क्या बुरा है क्या अच्छा है, सब कुछ आज की वीडियो में एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। और ये बिल्कुल ऑनेस्ट रिव्यू है भाई, हम पेड रिव्यू नहीं करते, जैसे कि मैंने पहले रिव्यू में बताया आपको। भाई हम अच्छे ओपिनियंस आपको देंगे ताकि आप अच्छी एक डिवाइस बाय कर सकें। तो सबसे पहले बात करते हैं unboxing की। बहुत सारे लोगों को ये भी जानना होता है कि भाई बॉक्स में क्या क्या देखने को मिलता है। तो सबसे पहले बॉक्स को ओपन करते साथ ही आपको एक वारंटी कार्ड देखने को मिल जाता है, उससे ऊपर आपको आपकी सिलिकॉन केस देखने को मिल जाता है, साथ में कुछ यूज़र मैनुअल देखने को मिल जाते हैं, नीचे आपको आपकी डिवाइस देखने को मिल जाती है, एक चार्जिंग ब्रिक देखने को मिल जाती है जो कि पंद्रह वाट की, साथ में टाइप सी की केबल देखने को मिल जाती है, साथ में आपको कोई भी हैंड फ्री देखने को नहीं मिलती, जिस बॉक्स में इतना ही देखने को मिलता है। चलें आप चलते हैं अपने रिव्यू की तरफ। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं डिज़ाइन से। तो भाई बैक डिज़ाइन की बात करें तो बैक पर आपको पॉलीकार्बोनेट ही देखने को मिल जाता है जो कि प्लास्टिक की स्टफ होता है। स्क्रैच आने के चांसेस है तो आप सिलिकॉन केस जो साथ मिलता है वो इसके साथ लगा सकते हैं। बाकी इसके कैमरास की बात करें तो भाई मुझे पर्सनली इतना कैमरा पसंद नहीं है, थोड़ा सा कैमरा बम्प होता साथ में भाई बाहर निकले होते तो काफ़ी अच्छी बात होती, जैसा कि आपको सैमसंग गैलेक्सी A52 में देखने को मिलता है। ये इन्होंने डिफ्रेंशिएट किया है कि भाई ये A32 है कम पैसों की डिवाइस है, वो A52 है वो बड़े पैसों की, ज़्यादा पैसों की डिवाइस है। तो भाई डिफ्रेंशिएट किया गया। अगर वैसा डिज़ाइन होता तो भाई मैं आपको रिकमेंड कर सकता था डिज़ाइन वाइज कि आप ये डिवाइस ले सकते हैं। अगर लुक्स वाइज बात की जाए तो लुक्स वाइज इस प्राइस टाइम में आपको ग्लास फिनिशिंग के साथ में काफ़ी अच्छे लुक्स वाले स्मार्टफोन भी देखने को मिल जाते हैं। लेकिन पर्सनली मैं अपनी बात करूँ तो भाई A32 का डिज़ाइन पर्सनली मुझे इतना पसंद नहीं है, ख़ास तौर पर इसके कैमरा बम्प की वजह से। भाई इसका कैमरा बम्प थोड़ा सा बाहर होता है A52 की तरह तो काफ़ी अच्छी बात हो जाती है। अभी ये कैमरा जो है भाई इनके साइड पे काफ़ी ज़्यादा डस्ट इकट्ठी हो जाती है जो कि मुझे बहुत ही बुरे लगता है, और अगर आप साफ़ भी करना चाहें तो काफ़ी मुश्किल हो जाती है इन्हें साफ़ करने। अगर कैमरा बम्प होते तो भाई ऐसा कुछ भी सीन देखने को नहीं मिलता। सैमसंग के स्मार्टफोन की एक बात बहुत ही मस्त होती है कि भाई उनके डिस्प्ले बहुत ही तगड़े देखने को मिलते हैं। इस स्मार्टफोन का यही सीन है, इसमें डिस्प्ले बहुत तगड़ा देखने को मिलता है। एक 6.4 इंचेस का फुल एच डी प्लस 1080p वाला आपको डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। सुपर एमोलेड डिस्प्ले है जो कि 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में आता है। ब्राइटनेस की बात करें तो काफ़ी तगड़ी है, कलर काफ़ी अच्छे देखने को मिल जाते हैं। और 90 हर्ट्ज की बात करें तो आपको यूज़ करते हुए फील होता है कि भाई आप 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला पैनल यूज़ कर रहे हो। लेकिन इस डिस्प्ले में एक बात बहुत ही बुरी लगती है मुझे, इस डिस्प्ले में जो आप 90 हर्ट्ज पर यूज़ करते हो तो कहीं कहीं आपको जटरनेस देखने को मिलती है, कहीं कहीं ये स्लो हो जाता है, कहीं कहीं आपको फील होता है कि ये 90 हर्ट्ज थोड़ा सा स्लो है। काफ़ी सारे स्मार्टफोन जो हाई रिफ्रेश रेट के साथ में आते हैं उनमें ऐसे प्रॉब्लम देखने को मिलते ही मिलते हैं। शायद ये कोई बग्स हो, सैमसंग इसको जल्दी क्लियर कर सकता है। अगर बात करें इसके दूसरी चीज़ की जो कि मुझे बहुत ही बुरी लगी, दूसरी चीज़ दूसरी चीज़ जो कि इसका इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है। मुझे बहुत ही बुरा लगता है भाई ये सैमसंग की ए थर्टी सीरीज जब से चलती आ रही है, ए थर्टी, ए थर्टी एस, इसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलते हैं और A32 में भी आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलता है। इन सारे स्मार्टफोन जो A32 सीरीज आती है शायद ये डिफ्रेंशिएट करने के लिए रखते हैं कि भाई इसका जो स्पीड होती है काफ़ी स्लो कर देते हैं, इसमें आपको काफ़ी स्लो स्पीड देखने को मिलती है इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर की। इस प्राइस टाइम में आपको काफ़ी सारे ऐसे स्मार्टफोन देखने को मिलते हैं, वीवो के भी देखने को मिलते थे पहले, पहले देखने को मिलते थे, अब देखने को नहीं मिलते। उनमें जो फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलते थे उनकी स्पीड बहुत ही फास्ट देखने को मिलती थी। इस स्मार्टफोन की ये बात मुझे बहुत ही बुरी लगी। आपको लग रहा होगा कोई बात नहीं भाई, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर थोड़ा सा स्लो ही है, भाई नॉर्मल यूजेज में काफ़ी फ़र्क पड़ता है। अगर आप डिस्प्ले को यूज़ करते हो, अगर आप फ़ोन खोलते हो तो आपको फील होगा कि भाई फिंगरप्रिंट स्कैनर काफ़ी स्लो है। बाकी ओवरऑल डिस्प्ले की बात करें तो आपको काफ़ी तगड़ा डिस्प्ले देखने को मिलता है। इसमें आपको यू शेप नॉच देखने को मिल जाती है जो कि इन्फिनिटी यू डिस्प्ले कहता है सैमसंग। डिस्प्ले काफ़ी अच्छा है, लेकिन इसमें पंच होल कटआउट होता तो काफ़ी अच्छी बात हो जाती है, काफ़ी बड़ा है और मुझे काफ़ी पसंद है यार पंच होल कटआउट वाले स्मार्टफोन। ये मुझे थोड़ा सा अजीब सा लगा, लेकिन ठीक ठाक है, डिस्प्ले ठीक है, तो भाई हमें और क्या चाहिए। तो भाई डिस्प्ले वाइज ये स्मार्टफोन पास है मेरी तरफ से। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे यही कहूँगा भाई चैनल पहली बार हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक कर देना, नीचे लाइक बटन तो आपको क्या जाएगा भाई, एक लाइक करोगे तो हमें मोटिवेशन मिलेगी और ऐसे वीडियोस बनाने के लिए। कैमरास की बात करें तो स्मार्टफोन में आपको quad camera setup, rear setup देखने को मिलता है, जिसमें 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा जो कि एफ वन पॉइंट एट अपर्चर के साथ में आता है। दूसरा 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस देखने को मिल जाता है। बैक कैमरा की क्वालिटी की बात करें तो बैक कैमरा में आपको ई आई एस भी देखने को मिल जाता है। फोर के की वीडियो देखने को नहीं मिलती, ten eighty P thirty F P S देखने को मिलती है, सिक्सटी एफ पी एस भी आपको देखने को मिलता है इस प्राइस टाइम में। आखिरी भाई ten eighty P sixty F P S तो होना चाहिए था भाई, फोर के तो मिनिमम होना चाहिए था। बयालीस हज़ार की प्राइस टैग का डिवाइस है, फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग आपको देखने को मिलती ही नहीं। स्टेबलाइजेशन की बात करें तो ten eighty P thirty F P S तक अच्छी खासी काम करती है, स्टेबलाइजेशन ठीक ठाक काम करती है, आपको स्टेबलाइजेशन भी देखने को मिल जाती है।
ये वीडियो इसके बैक कैमरा से रिकॉर्ड हो रही है, ई आई एस इसमें एक्टिव है। अब आपको बताना है कि इसका मेन कैमरा का रिजल्ट कैसा है। मुझे थोड़ा सा ओवर एक्सपोज लग रहा था इसका कैमरा, लेकिन आप बता सकते हैं। स्टेबलाइजेशन की बात करें तो ठीक ठाक ही है, बैक कैमरा की स्टेबलाइजेशन अच्छी है, फ्रंट कैमरा में इतनी स्टेबलाइजेशन आपको देखने को नहीं मिलती। डायनामिक रेंज की बात करें तो बैक कैमरा से रिकॉर्ड करो, देख लेना खुद ही कैसी है डायनामिक रेंज। मेरे हिसाब से तो ठीक ठाक ही होगी। एक और चीज़ मैंने नोट की, इसमें आपको फ्रंट कैमरा में स्टेबलाइजेशन देखने को नहीं मिलती। अगर फास्ट चलता हो तो शेक होता है। अगर सेल्फी की बात करें, सेल्फी में आपको वाइड एंगल का ऑप्शन देखने को मिलता है, वीडियो में वाइड का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता। हाथ मैंने काफ़ी दूर रखा हुआ है इसलिए ये कवर कर पा रहा हूँ। डायनामिक रेंज की बात करें तो ठीक ठाक ही है।
अच्छे से मैनेज कर रहा है, लेकिन कलर ट्यूनिंग का थोड़ा सा इश्यूज है।
अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस की बात करें तो ठीक ठाक है, लेकिन अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस में आपको स्टेबलाइजेशन देखने को नहीं मिलती। अगर आप चलते हैं अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा की वीडियो बनाते हैं तो भी आपको इसमें शेकनेस देखने को मिल जाएगी। मैक्रो कैमरा की बात करें तो ठीक ठाक है, डेप्थ सेंसर भी ठीक ठाक काम करता है। फ्रंट कैमरा की बात करें तो फ्रंट कैमरा में जो 20 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है, इसमें भाई थोड़ा सा टेम्परेचर का मुझे इशू लगा, जैसे कि रेडमी नोट टेन में देखने को मिला था। टेम्परेचर थोड़ा सा हाई देखने को मिल जाता है, कलर ट्यूनिंग की थोड़ी सी ज़रूरत है सैमसंग को भाई। सैमसंग को मैं कह रहा हूँ कि भाई कलर ट्यूनिंग की ज़रूरत है। सैमसंग के जो ऊपर वाले स्मार्टफोन आते हैं ना, उनमें काफ़ी अच्छी कलर ट्यूनिंग की जाती है। इसमें थोड़े से टेम्परेचर के इशूज़ देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि आप ये पिक्चर देख रहे होंगे, इसमें आपको थोड़ा सा टेम्परेचर हाई देखने को मिल रहा होगा, थोड़ी सी येलोइश पिक्चर देखने को मिल जाती है जो कि बहुत ही बुरी लगती है। इस टाइप टाइप में मैंने दूसरे स्मार्टफोन से भी कंपेयर किया जो कि पोको एक्स थ्री है, उसमें आपको काफ़ी अच्छी कलर ट्यूनिंग देखने को मिलती है। थोड़ा सा आपको वार्म टोन देखने को मिलती है और जो पोको एक्स है उसमें आपको कोल्ड टोन देखने को मिल जाती है। बाकी फ्रंट कैमरा की बात करें तो पोर्ट्रेट काफ़ी ठीक ठाक देखने को मिल जाता है और इसमें अगर बात करें बैकग्राउंड ब्लर की तो ठीक ठाक है भाई, काफ़ी अच्छे पोर्ट्रेट भी देखने को मिल जाते हैं। कलर ट्यूनिंग थोड़ी सी बेस्ट हो जाए तो ये स्मार्टफोन के कैमरास काफ़ी अच्छे आपको देखने को मिलते हैं। अब आप लोग ये सब सोच रहे होंगे कि भाई इसमें डिस्प्ले भी काफ़ी तगड़ा है, कैमरास भी काफ़ी तगड़े दे दिए, डिज़ाइन भी थोड़ा सा ठीक ठाक है, लेकिन सैमसंग का Phone है तो भाई इतना सस्ता कैसे है? Sixty four mega pixel camera, ninety hertz AMOLED, भाई ऐसे कैसा हो सकता है कि सैमसंग ने सब कुछ प्रोवाइड कर दिया? तो भाई कंजूसी की गई है इसके प्रोसेसर से। इसमें आपको मीडियाटेक का हीलियो जी एट्टी का प्रोसेसर देखने को मिलता है जो कि बीस हज़ार के प्राइस टैग में आपको देखने को मिलता है। बात करें इस प्रोसेसर की, भाई हीट होता है प्रोसेसर। अगर आप कैमरा यूज़ करते हो तो भाई मैंने इसमें कैमरा यूज़ किया तो भाई ये स्मार्टफोन हीट होना स्टार्ट हो गया था। फ्रंट से हीट होता है यानी डिस्प्ले की तरफ से हीट होना स्टार्ट हो जाता है। बैक से भी कभी-कभी हीट होता है भाई, स्मार्टफोन में आपको हीटनेस देखने को मिल जाती है जो कि बहुत ही बुरी बात है भाई। इसमें अगर आप गेमिंग करेंगे तो डेफिनेटली भाई ये स्मार्टफोन हीट होने वाला है। कैमरा यूज़ करते हो तो स्मार्टफोन हीट होता है तो भाई गेमिंग का इसमें क्या हाल होगा। तो भाई गेमिंग के लिए आप लेना चाह रहे हो तो मैं आपको रेकमेंड नहीं करने वाला। स्मार्टफोन की रैम मैनेजमेंट की बात करें तो सैमसंग का Phone है तो भाई रैम मैनेजमेंट तो काफ़ी अच्छी देखने को मिलने वाली है और ऐसी बात ही आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। अगर आप काफ़ी सारे ऐप एक टाइम में यूज़ करते हो, अगर आप कोई बैक करके दूसरा वहीं से ऐप स्टार्ट करना चाह रहे हो तो भाई ऐप रीलोड नहीं होता, दोबारा आपको वहीं पे देखने को मिल जाता है, जो कि मुझे इस स्मार्टफोन की काफ़ी अच्छी बात लगी। लेकिन एक बात और मुझे बहुत ही लगी ऐप के रिलेटेड, जब मैंने इसको स्टार्ट किया स्मार्टफोन को, इस स्मार्टफोन मैंने शेयर it install किया और सबसे पहले जब ओपन होता है तो भाई मैंने काफ़ी ट्राई किया, ये ओपन नहीं हो रहा था भाई, लॉक करके दोबारा इसको अनलॉक किया दोबारा से, तो फिर भी देखा तो ये शेयर it जो था ये नहीं चल रहा था। तो भाई मैंने फाइनल में एंड पे यही किया, शेयर it को बंद किया, दोबारा से स्टार्ट किया, तब ये शेयर it जाके स्टार्ट हुआ। तो भाई कुछ ऐसे भी इशू देखने को मिले मुझे, क्योंकि जी एटी का प्रोसेसर है भाई, इतना फास्ट तो देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन ठीक ठाक है भाई। रैम मैनेजमेंट इनकी काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। अगर आप डेली यूज़र में काफ़ी अच्छे काफ़ी हैवी टास्क भी करते हैं तो रैम में ये स्मार्टफोन आपके टास्क रख पाएगा। बैटरी की बात करें तो इसमें आपको पाँच एम एच की बैटरी देखने को मिल जाती है, साथ में पंद्रह वाट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिलती है। बॉक्स में आपको पंद्रह वाट का फास्ट चार्जर देखने को मिल जाता है। इस प्राइस टैग की बात करें, इस प्राइस टैग में आपको तैंतीस वाट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाती है, जो कि इससे काफ़ी फास्ट है। और भाई आप यूज़ करते हो तो आपको फील भी होता है कि आपका स्मार्टफोन जल्दी चार्ज हो रहा है। लेकिन सैमसंग है भाई, कुछ ना कुछ तो कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। अगर आपको सैमसंग का स्मार्टफोन लेना है तो भाई आप ये सब कुछ कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हो। मुझे पता है आप कॉम्प्रोमाइज़ करोगे क्योंकि आप सैमसंग बायर हैं। फिर अगर कैमरा स्मार्टफोन आपको चाहिए, डेली यूजेज के लिए स्मार्टफोन चाहिए तो सैमसंग का A32 आप ले सकते हैं। हाईली रिकमेंड नहीं है, इस प्राइस टाइम में और भी काफ़ी सारे डिवाइसेस आते हैं, आप उनकी तरफ जा सकते हैं। आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो, लाइक कर देना वीडियो, चैनल पे पहली बार आ रहा है चैनल सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।